हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज के इस वीडियो में एक ज़बरदस्त अपडेट आई हुई है ITI Student के लिए और दिल खुश करने वाली ये अपडेट है। यदि आप भी ITI कर रहे हैं या ITI करने के लिए सोच रहे हैं या ITI कर चुके हैं तो आपका दिल खुश हो जाएगा इस अपडेट को देखकर, क्योंकि अब railway में जो भी जॉब निकलेगा यहाँ पे group d के लिए उसमें ITI को कंपलसरी कर दिया है। तो आपको पता होगा कि group d की जो फॉर्म आती थी ये क्लास टेन बेसिस पे आती थी, यानी कि जो भी कैंडिडेट क्लास टेंथ किए होते थे वो फॉर्म भर देते थे और मैक्सिमम लोग क्लास टेंथ पास आउट होते हैं, तो इस वजह से यहाँ करोड़ों में फॉर्म चल जाता था। ठीक है, तो यहाँ पे फाइट करना ITI Student के लिए बहुत ही मुश्किल हो जाता था, लेकिन अब ये मुश्किल ख़त्म हो गया है। अब जो भी कैंडिडेट यहाँ पे group d के लिए तैयारी करेगा और ITI कैंडिडेट है तो वह हंड्रेड परसेंट उम्मीद है कि वो निकल जाएगा, थोड़ी भी मेहनत करेगा तो उसका पास आउट हो जाएगा। यहाँ पे दो देखिए, यहाँ पे जो railway recruitment cell RRC western railway की तरफ से एक नोटिस जारी किया गया है जो कि ज़बरदस्त नोटिस है। इसमें क्या कहा गया है, यहाँ पे अब group d की group d की नौकरी के लिए यहाँ पे अप्रेंटिस या तो ITI होना ज़रूरी है। और ये नोटिस इसकी official website, railway की official website पे है। मैं कोई पेपर कटिंग नहीं दिखाई दे रहा हूँ, हालांकि ये पेपर कटिंग को ही अपलोड किए हैं यहाँ पे, लेकिन ये इंपॉर्टेंट नोटिस है और क्योंकि ये railway ने अपने खुद अपनी वेबसाइट पे अपलोड किया है। क्या किया है उसके बारे में जानते हैं, कैसे बेनिफिट मिलेगा और कब तक आपको ये बेनिफिट मिलने वाला है। देखिए, इंडियन railway जो कि government of India ministry of railway railway board की तरफ से है, इसमें requisite educational qualification for railway job in level one, यानी कि जो लेवल वन की जॉब है उसमें क्वालिफिकेशन की चेंज की जा रही है railway जॉब के लिए। अब देखिए ये कब से लागू हो जाएगा। सबसे पहले देखिए जो यहाँ पे the one time exemption granted by Indian railway in employment notice, यहाँ पे एक टाइम जो एग्जेम्पशन दिया गया था, छूट ग्रांटेड किया गया था जीरो दो दो हज़ार अठारह में और आर आर सी जीरो एक दो हज़ार उन्नीस में, जो कि railway रिक्रूटमेंट बोर्ड के द्वारा इस्यू किया गया था। इसमें फरवरी में 2018 में जो वैकेंसी आई थी और मार्च 2019 में वैकेंसी आया था, only special dispensation for those recruitment drive and same has now been withdrawn. और उस समय ये लागू किया गया था कि सिर्फ टेंथ प्लस ITI वाले ही इस फॉर्म को भरेंगे, लेकिन लड़कों को विरोध करने की वजह से उसको हटा लिया गया था, विड्रा कर लिया गया था। लेकिन अब जो वैकेंसी आएगी इस बार इसलिए नोटिस जारी कर दिया गया है कि टेंथ प्लस ITI वाले इस फॉर्म को भरेंगे या tenth plus apprentice, tenth plus apprentice यानी कि जो टेंथ के बाद अप्रेंटिस कर लिए वही यहाँ पे railway में फॉर्म भरेंगे। देखिए यहाँ पे नोटिस भी लिखा हुआ है साफ साफ, the minimum education qualification for all future recruitment to be notify after पंद्रह छः दो हज़ार उन्नीस in level one of the pay matrix in technical department. यहाँ पे बोला जा रहा है कि मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो सभी फ्यूचर में आने वाली वैकेंसी हैं जो कि पंद्रह छः दो हज़ार उन्नीस के बाद आएंगी, उनके पे मैट्रिक यानी कि टेक्निकल डिपार्टमेंट जैसे कि civil engineering, mechanical, electrical and signal and telecom department, यानी कि group d में भी बहुत से लोग इस क्षेत्र में काम करते हैं, सिविल इंजीनियरिंग, मैकेनिकल इंजीनियरिंग और इलेक्ट्रिकल और सिग्नल टेलीकॉम डिपार्टमेंट में काम करते हैं group d वाले, उनको उनके लिए यहाँ पे और कैटरिंग विंग ऑफ railway उनके लिए कम से कम tenth plus national apprentice certificate होनी चाहिए। यानी कि यहाँ पे group d में जो वैकेंसी आएगी इस डिपार्टमेंट के लिए निकलेगा, उसमें tenth plus N A C national apprentice certificate होनी चाहिए, या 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 देखिए यहाँ पे granted by national counselling for the vocational training, यानी कि एन सी वी टी के द्वारा आर यहाँ पे लिखा हुआ है, आर या टेंथ प्लस ITI, यानी कि सिर्फ टेंथ प्लस ITI है तो भी आप इस फॉर्म को भर सकेंगे। अब यहाँ पे बहुत से लोगों का क्वेश्चन आएगा कि सर मेरा टेंथ प्लस ITI है और अप्रेंटिस नहीं है तो क्या मैं फॉर्म को भर पाऊंगा? तो बिल्कुल भर पाएंगे। टेंथ प्लस ITI है तो सिर्फ वही कैंडिडेट फॉर्म भर पाएंगे, या टेंथ प्लस अप्रेंटिस है तो फॉर्म भर पाएंगे, ठीक है। तो अगर आप देखिए tenth plus ITI plus apprentice है आपके पास तो आपको छूट भी मिलेगी। छूट जैसे मैं बता दूं, जो कि यहाँ पे फिजिकली टेस्ट होता था पीईटी, उसमें जैसे कि 35 किलो लेकर 200 मीटर तक जाना होता था दो मिनट एक मिनट में, हाँ, तो ये चीज़ें छूट वगैरह मिलेंगी। 1000 मीटर की दौड़ होता था साढ़े चार मिनट में, तो उसमें छूट मिलेगा। देखिए अब यहाँ पे ऑल एस्पायरेंट कैंडिडेट में please note above and be prepared accordingly. तो यहाँ पे जितने भी एस्पायरेंट कैंडिडेट हैं, यानी कि जो तैयारी कर रहे हैं, उनको नोटिस किया जा रहा है कि ऊपर की सभी बात को नोट कर रहे हैं और उसी के अकॉर्डिंग अपनी तैयारी करें। यहाँ पे उसी की अकॉर्डिंग तैयारी करने का मतलब है यदि आपके पास टेंथ प्लस अप्रेंटिस किए हैं तो ही आप लेवल वन की तैयारी करें, यानी कि group d की नौकरी की तैयारी करें, या आप tenth plus minimum ITI holder हैं तो आप यहाँ पे वैकेंसी की तैयारी करें। अदरवाइज इसकी तैयारी करना आप छोड़ दें, आप group d की नौकरी इसी बेस पे आएंगी। अब क्लास टेंथ पे नहीं आएगा क्योंकि पिछली बार जो वैकेंसी में आया था उसमें भी टेंथ लागू किया गया था, लेकिन विरोध वगैरह की वजह से उसको रोक दिया गया, क्लास टेंथ पे निकल गई थी। लेकिन अब वैकेंसी जो आएंगे ITI पे, तो ये है ITI वालों के लिए ज़बरदस्त अपडेट। तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करिएगा कि उनको भी ये खुशखबरी मिल जाए। आज के लिए वीडियो में इतना ही। वीडियो हेल्पफुल लगेगा तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा कि आने वाले सभी ITI से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचती रहे। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys.